नमस्कार, News18 Hindi में मैं प्रतीक शेखर एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। बचपन में काटा था एक्टिंग का कीड़ा, उम्मीद थी बनूंगा एक्टर, इसलिए सहा भी हद से ज़्यादा पीड़ा। मालूम नहीं था सफ़र होगा काफ़ी टेढ़ा मेढ़ा, खैर समय से बहुत कुछ सीखा, कभी कहीं से उठा तो कभी कहीं गिरा। विलेन बनकर भी होती है हीरो वाली फीलिंग, इसलिए आज हैं ये ott का हीरा। वो हैं हीरा amit sial जी, जो आज हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं।
क्या बात है सर, क्या
Thank you so much sir, बहुत बहुत स्वागत है अमित जी आपका यहाँ।
बहुत बहुत धन्यवाद।
साथ ही हमारे साथ यहाँ, अ, बने हुए हैं, अ, विवेक आंचलिया जी, अ, जो कि पिछले 10 सालों से, अ, इंडस्ट्री में सक्रिय हैं, लेकिन, अ, अभी हाल में, हाल क्या ये कल ही कह लें, अ, 23 तारीख को ही इनकी फिल्म रिलीज़ हुई है tikdam, अ, jio cinema पर, और, अ, अमित साहब इसमें लीड रोल करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो, अ, सबसे पहले अमित साहब आपसे ही सवाल है, mirzapur, जामताड़ा, maharani, काठमांडू कनेक्शन, काला और ना जाने क्या क्या, क्या विचार है, मतलब क्या करना चाह रहे हो? ott पर कब्जा करने का पूरा मन बना लिए क्या आप?
विश्व पे कब्जा।
अच्छा। <laughs>
कब्जा वब्जा क्यों करूंगा यार, मतलब काम मिल रहा, नज़र लगा रहे हो क्या आप मुझे?
अरे नहीं नहीं, अरे नज़र क्यों लगाएंगे आप पर।
तो मैं, मैं एक्चुअली, अ, भाई बहुत साल जो है ना वो, अ, अकाल में रहा हूँ मैं, सूखा, अकाल, बाढ़, इस टाइप की सिचुएशन में रहा हूँ मैं।
जी
तो अब मिल रहा है काम, अच्छा अच्छा काम मिल रहा है, अलग अलग मिल रहा है, इनकी वजह से कुछ और अच्छा काम मिल गया, you know.
जी,
तो, अ, करने दो यार, मतलब ये, ये सवाल आप मुझसे पूछना, अ, कितने दो साल के बाद, तब ये अप्रोप्रिएट है।
2 साल के बाद। खैर, अ, मतलब ये मैं नहीं कह रहा, अ, मतलब मेरे ख्याल सोशल मीडिया पर कई लोग कह रहे हैं, अ, ये उनकी तरफ से था, मेरा खुद का कोई, अ, वो नहीं था, लेकिन हाँ जो चीज़ें हैं जो दिखती हैं जो वही बिकती हैं। और अभी आपकी फिल्म आई है tikdam, तो, अ, बहुत ही अलग तरह का किरदार है, बहुत ही हटकर है। कुछ अपने किरदार के बारे में बताएं अमित जी।
एक, अ, बाप है बहुत सीधा साधा सा और खुश मिजाज, और दो बच्चे हैं, एक बेटा है एक बेटी है, और एक दादा दादी हैं बच्चों के जो उसके माँ बाप हैं। एक छोटा सा प्यारा सा, अ, शांत एक गा-, गांव है हिल स्टेशन में, एक छोटे से हैंड टू माउथ एग्जिस्टेंस है, you know, लेकिन खुश हैं बहुत।
जी।
तो खुशी पे नज़र ये लगती है कि क्लाइमेट चेंज की वजह से जिस होटल में बाप काम करता है वो बंद होने वाला है।
और ये ज़िंदगी में जो है कभी अपने घर को छोड़ के परिवार को कभी बाहर नहीं गया नौकरी पाने के लिए, लेकिन अब होटल के बंद होने के चलते जाना पड़ेगा उसको, पलायन।
मतलब पलायन।
हाँ, तो बच्चे जो हैं वो क्या tikdam लगाते हैं कि पापा को जाने से रोक लें, तो इसलिए नाम पड़ा है tikdam.
हम्म, हम्म, हम्म।
और इसी प्यारे से परिवार की कहानी है कि बाप फाइनली चला जाता है कि नहीं जाता है, you know, और ये कहानी है छोटी सी इस फिल्म की।
स- अ, विवेक जी, आपकी पहली डेब्यू डायरेक्टर में फिल्म ये है आपकी, आप डायरेक्ट कर रहे हैं फर्स्ट टाइम ये। तो अ, पिछले 10-11 साल से इंडस्ट्री में आप सक्रिय हैं, कैसा रहा अब तक का सफ़र? मतलब डायरेक्शन आपने 10 साल बाद किया, इससे पहले का कैसा रहा था?
सफ़र बड़ा इंटरेस्टिंग था। मैं शुरू किया था स्पोर्ट्स न्यूज़ में,
जी जी।
यहाँ दिल्ली में ही शुरू किया था।
अच्छा।
फिर छः आठ महीने यहाँ काम किया, फिर बम्बई चला गया। बम्बई में एक एंटरटेनमेंट चैनल में शुरू किया मैंने काम करना। फिर वहाँ से घर की बहुत याद आने लगी, जो हमारी फिल्म का की थीम भी है। तो एक साल वापस दिल्ली आया मैं, तो यहाँ गुड़गांव में काम किया, नेट जियो में।
अच्छा। ओके।
फिर लेकिन यहाँ आने के बाद लगा कि यार काम जो है उसका जो प्यार था वो तब तक आपको आदत नशा पड़ गया था, तो आपको लगा कि यार जो मुझे करना है वो तो वहीं हो सकता है।
हम्म। जी।
फिर बम्बई गया तो चार साल, फिर उसके बाद एक और चैनल में काम किया। फिर इस, इसके बीच कई सारे जो प्रोमोज वगैरह जिन्हें हम बोलते हैं वो डायरेक्ट किए मैंने। फिर 2015 के आसपास आ, मुझे लगने लगा कि अब मुझे लिखना है, और आ, फिर मैंने उस वक्त नौकरी छोड़ दी। कुछ दो तीन महीने का मेरे पास सेविंग थी, तो फिर वो नौकरी छोड़ दी। उसके तुरंत बाद मेरी किस्मत भी अच्छी थी कि मैंने नौकरी छोड़ी और राजमा चावल उस टाइम एक फ़िल्म थी, वो आ, किसी को सुनाई, उनको अच्छी लगी, लीना यादव डायरेक्टर हैं उनकी, उसकी आ, तो वो फिल्म हो गई।
ओके।
इसके बीच फिर दौरान मैं एड एड कमर्शियल शूट करता रहा, प्रोमोज भी शूट करता रहा।
जी।
और फिर 2018-19 के बाद, जबकि कहानी मैंने 2007-8 में सुनी थी अपने एक दोस्त से, और फिर उसे लिखा गया, पंकज एक मेरे साथ में राइटर हैं, उन्होंने और मैंने बैठ के लिखा इसका स्क्रीन पे डायलॉग फाइनल। और फिर 2018-19 के आसपास हमें लगा कि यार अब लोगों ने एक्चुअली ज़्यादा विश्वास दिखाया कि अब तुम बना लो, अब हो गया है वक्त।
जी। हम्म, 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 हम्म।
उसको भी मैंने टाला थोड़ा अपने इनसिक्योरिटी की वजह से, लेकिन फाइनली मैंने कहा चलिए बनाते हैं। और फिर हमने, वो होता है ना कि आप अंधेरे में एक वो गेस, मतलब कि कि शायद लक में हो जाए, तो हमने भेजा, पहले इनकी तरफ से कोई जवाब नहीं आया।
मैं काम हो जाए, हाँ हाँ बिल्कुल। जी।
तो इन्होंने पढ़ा होगा, अच्छा लगा होगा, लेकिन ये बिजी भी थे।
हम्म, हम्म, हम्म।
फिर इनकी तरफ से आ, तो उन्होंने उस टाइम वही होता है ना कि हाँ बताते हैं सोच के वाला, तो वो इनकी इनसे बात नहीं हुई थी मेरी, वो इनके मैनेजर से बात हुई थी।
हाँ हाँ बिल्कुल।
उसके बाद लेकिन चार महीने बाद जब हम और तैयार भी थे, मतलब किस्मत की बात थी, हम और तैयार थे, तब फ़ोन आया कि यार अमित ने पढ़ी आ, कल, और हम पढ़ते पढ़ते ये और इनके मैनेजर बोले हम दोनों रो रहे थे, तो वो मिलना चाहते हैं।
तो फिर बुलाया गया। ये सर 2020 की बात है, हाँ 2020 किसकी बात है। फिर हम मिले।
मतलब बहुत प्लानिंग बहुत लंबी चल रही थी।
हाँ प्लानिंग क्या, पहले ही फिल्म ना लंबी ही होती है सर,
अच्छा।
2020 21, पता नहीं, इक्कीस, इक्कीस की बात
बीस इक्कीस, इक्कीस की बात है, सॉरी हाँ इक्कीस की बात है।
ओके।
कोविड ख़त्म हुआ था
ख़त्म ही हुआ था ऑलमोस्ट।
हाँ हाँ हाँ।
और उस वक्त फिर अमित से मिला मैं और इन्हें स्क्रिप्ट अच्छी लगी पहले तो वो आधी जीत तो आपकी वहाँ हो जाती है।
जी।
फिर हम जब मिले तो 10 मिनट में ये तय था कि ये कर रहे हैं हम फिल्म, और फिर, फिर बनाई।
हाँ जी, हाँ जी।
फिर उस टाइम जियो स्टूडियो भी आ गए साथ में, तो बहुत सारी चीज़ें एक साथ होती रही।
अमित जी लगातार निगेटिव रोल मतलब करते आ रहे हैं, मतलब अचानक से इस तरह का रोल आ गया आपके सामने। हालांकि जानता मैं सब कुछ हूँ आपके बारे में, समय कम है इसलिए मैं ज़्यादा बता भी नहीं सकता, लेकिन बस मैं शॉर्ट में ही जानना चाह रहा था कि लगातार जो रोल आपको देखते आ रहे हैं हम लोग ott पर एक के बाद एक वेब सीरीज़ में, तो ये रोल कितना कुछ टिपिकल था आपके लिए निभाना?
इम्पॉर्टेंट था सर वो, इम्पॉर्टेंट इसलिए था क्योंकि जैसा कि आपने खुद ही बताया कि बहुत सारे इंटेंस रोल कर रहा था मैं, तो वो करते करते थोड़ा सा उबायत आ जाती है ना, थोड़ा ऐसा बर्नट आउट टाइप की फीलिंग आती है वो आप, क्योंकि आपके दिलो दिमाग के अंदर भी घर कर जाते हैं वो सारे इंटेंसिटी जो है ना।
हाँ जी। जी जी जी।
तो मेरे लिए तो बिल्कुल मतलब कमाल की सौगात बन के आया ये रोल, और मैं तो खुशी खुशी कूद गया इधर कि यही करना है मुझे, एकदम you know मुझे एक slice of life, common man है ना, इस किस्म का रोल करने का बहुत टाइम से मन था एक्चुअली।
जी। ji. अच्छा।
तो मुझे तो मिला तो मतलब लपक लिया, पकड़ लिया इनको मैंने। और
नहीं, रियली बहुत ही शानदार किरदार है, मतलब आपने जो दिया और आपने जो निभाया, मतलब रोंगटे खड़े कर देने वाला है कि।
Thank you
और साथ ही जो रिव्यू आ रहे हैं, जो लोग बता रहे हैं मतलब सोशल मीडिया पर, बच्चों के लिए मतलब एक एडल्ट के साथ देखना इतनी अच्छी फिल्म, स्टोरी, सारा कुछ बहुत ही अच्छा है।
जी जी, बहुत अच्छा है जी, करेक्ट जी जी जी।
bollywood में ज़्यादा योगदान नहीं रहा आपका मतलब, लेकिन ott आते ही ऐसे ताबड़तोड़ मतलब <laughs> बिजी हो गए आप, क्या मतलब इसके थोड़ा सा अगर
वो भी वो, वो भी जो है वो जैसे मैंने पहले ही बोला कि बहुत अकाल सहन किया है मैंने, आ, मतलब बेसिकली बहुत समय बिताया है बिना काम के, काम की तलाश में।
जी।
तो क्या है ना, कभी-कभी जब ऊपर वाला देता है छप्पर फाड़ के, तो फिर किवाड़ विवाड़ खुले रखने चाहिए, जो आ रहा आन दो।
अच्छा।
<clears throat> और क्या है कि <clears throat> घर में बैठने से क्या फ़ायदा है, घर में बैठने से जंग ही लगेगा।
जी जी। बिल्कुल।
तो इससे अच्छा काम करते रहो और अपना बेस्ट करो। बाकी तो क्या ये डायरेक्टर्स मीडियम है ये, आप ब-, बड़ी से बड़ी फिल्म भी कर लोगे, बड़े से बड़ा रोल भी कर लोगे, तो भी पता नहीं क्या निकलेगा क्या नहीं निकलेगा उसमें से।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो आप करते रहो ना, आपकी भी प्रैक्टिस हो रही है। तो मैं तो इसलिए धड़ाधड़ धड़ाधड़ करता रहा मैं, ठीक है ना।
जी।
और क्या है, पैसे भी मिल रहे थे यार, बड़े सालों के बाद पैसे देखे थे कि मतलब बैंक में पैसे हैं मेरे पास, तो अच्छी फीलिंग थी, कर रहा था मैं।
<laughs> ये मायने जी जी जी। जी।
और उसी चक्कर में जो है, ब-, ख़राब काम कर, करने का तो मन करता नहीं है कभी, ना। तो अब जितना मिल रहा था उसको अच्छे से निभाया जा रहा था, वो लोगों को पसंद भी आया, तो आज बैठा हूँ आपके सामने।
लेकिन मैंने अपने दो लाइन जो आपके लिए लिखी थी उसमें मैंने ये कहा भी कि आप विलेन बनकर भी हीरो वाली फीलिंग देते हैं ott पर, जो आ, कई सारे रोल हैं आपके, मैं कितना नाम लूँ, लेकिन आ, महारानी में जो आपका जो किरदार आपने निभाया वो आ, बिल्कुल दिल को छू लेने वाला किरदार है।
वो भी, वो भी बहुत, मैं एक्चुअली किस्मत का बड़ा धनी इंसान हूँ ऐसा लगता है मुझे। और महारानी भी जो आया, मतलब सुभाष भाई, सुभाष कपूर जो क्रिएटर हैं, तो ऑलमोस्ट ना हो गया था उसके लिए, क्योंकि मेरे पास डेट्स नहीं थी जिस डेट में वो शूट करना चाहते थे। तो फिर ये तो भला हो सुभाष भाई का जिन्होंने ज़िद पकड़ ली कि नहीं करना ही पड़ेगा तुझे, कैसे भी करके एडजस्ट कर। तो हमने फिर किया, डेट फिर एडजस्ट किया। और सोचिए, वरना महारानी अगर नहीं किया होता मैंने तो मैं कितनी गालियाँ देता अपने आप को, है ना।
नहीं, सही बात है।
तो
वो एक सीरीज़ ऐसी है कि अभी भी लोग बैठे हुए हैं कब जो है अनाउंसमेंट हो जाए अचानक से। आजकल तो अचानक ही हो रहा है अनाउंसमेंट, तुरंत से वो सोशल मीडिया पर डाल दे रहे। तो वैसे अमित जी, कई जगह सुना पढ़ा आपके बारे में, वो ऑस्ट्रेलिया वाली बात कि आपने वहाँ बहुत स्ट्रगल किया, मतलब बेसिकली टैक्सी वगैरह चलाया, बर्तन तक भी आपने धोया। ज़रूरत क्या पड़ गई थी? क्योंकि फाइनेंशियली तो आप ठीक थे मेरे ख्याल से, घर वाले अगर आपको बाहर भेजे थे पढ़ने के लिए तो।
ठीक थे, मतलब इतने भी ठीक नहीं थे कि मतलब मैं कुछ भी कर सकता हूँ। और ये मत क्या है ना कि परसेप्शन हो जाता है कि मैंने वहाँ बर्तन मांजे, वेटरी करी, टैक्सी चलाई, तो मतलब पता नहीं क्यों ज़रूरत पड़ी थी आपको। ये सब मज़े आते हैं करने में यार, और क्या ये मतलब अगर ये, हाँ तो ये सब जवानी में नहीं करोगे तो कब करोगे यार।
अच्छा, हाँ, ज-, मतलब यंग थे आप उस वक्त और कब करोगे?
तो मैंने तो इसको ऐसे पोर्ट्रे नहीं किया कभी, मुझे तो बड़े मज़े आए बर्तन मांजने में, दुनिया का बेस्ट बर्तन मांजने वाला हूँ मैं, मेरे से अच्छे बर्तन नहीं मान सकता है कोई, है ना, ना वेटरी कर सकता है कोई।
सही। जी जी। हाँ। क्या बात।
तो मैंने एक ये, ये सब चीज़ें हैं जो लाइफ स्किल्स सिखाती हैं आपको, तो ये तो हर एक टीनेजर को, बच्चों को करना चाहिए, you know, और इसमें क्या शर्म है।
जी जी। जी जी। ji. नहीं नहीं, बिल्कुल बहुत अच्छी बात है ये।
हाँ, ये और ये सब बड़ी मौज की चीज़ें हैं। खुद गए इक्कीस साल की उम्र बर्तन मान के पैंतीस डॉलर मिलते थे उस टाइम पे, you know, एक, एक उसके पैंतीस डॉलर बहुत होते थे भाई उस टाइम पे, है ना।
बिल्कुल। अच्छा। हाँ, बहुत महँगा।
तो उसमें किराया भी दे पा रहा आदमी, खाना भी खा पा रहा है, आप सेल्फ रिलायंट, और क्या चाहिए जीवन में यार।
हाँ, अपना खर्चा खुद निकाल रहा है। जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। तो ये एक हंसी मजाक मतलब ऐसे ही था कुछ वो ऐसा।
हाँ हाँ, मैंने भी हंसी मजाक सीख लिया है।
हाँ, चलिए। <laughs> चलिए, समय बहुत कम है अमित भाई, बा-, बात आपसे बहुत करनी थी, बहुत सारे सवाल थे आपसे पूछने के लिए, लेकिन बहुत कम समय के लिए आप यहाँ पर आए हमारे पास।
जी जी, अभी इस बार माफ़ी चाहूँगा, थोड़ा फिल्म की तरफ ज़्यादा ध्यान है, लेकिन अब हाँ प्लीज़।
<laughs> बस आखिरी सवाल जो है वो मैं डायरेक्टर साहब से करना चाहूँगा, आपसे विवेक भाई, कि सबसे खास बात बता दीजिए आप tikdam की।
जी जी जी।
Tikdam की सबसे ख़ास बात, चलिए एक बात है Tikdam में जो मुझे लगता है कि बहुत कम अभी जो कंटेंट बन रहा है उसमें होती है, फिल्में बन रही हैं या जो सीरीज़ बन रही है, कि बहुत कम ही होता है कि आप अपने पिता को, अपनी पत्नी को, अपने बच्चे को, अपने पूरे परिवार को, चाहे वो 20 का हो 50 का हो, जितना भी बड़ा परिवार हो, आप साथ बैठ के देख सकते हैं।
जी। जी। जी।
किसी को नज़रें चुरानी नहीं पड़ेंगी, किसी को नज़रें हटानी नहीं पड़ेंगी, आप एकदम देख सकते हैं।
वो भी ott पर। <laughs> जी।
हमें यू सर्टिफिकेट मिला है और तो बिल्कुल सब सब परिवार बैठ के देखिए, जैसे एक ज़माने में हिंदुस्तान टीवी देखा करता था वैसे बैठकर देखिए, साथ में बैठकर देखिए और साथ में बैठकर हंसिए रोइए
क्या बात है। दूरदर्शन। <laughs>
और हमें दुआएं दीजिए।
और हमें दुआएं दीजिए।
बिल्कुल बिल्कुल। आ, मैं पूरी आ, मेरी उम्मीद है और आ, मतलब शुभकामनाएं भी है आपकी इस फिल्म को लेकर कि कुछ नया चीज़ है एक ott के लिए, तो आ, कहीं ना कहीं से कुछ अच्छा हो, आ, लोगों को पसंद आए। Thank you so much Amit भाई, थैंक यू विवेक भाई बात करने के लिए, thank you, thank you so much.